एवरीवन, आप सबका Bihar Judicial Services का जो प्रीलिम्स एग्जाम है 2020 का वो हो चुका है। उस पेपर को और उसके आंसर्स को हमने यहाँ पे डिस्कस किया है और साथ ही साथ एक्सपेक्टेड कट ऑफ को भी डिस्कस किया है। न्यूज़पेपर में एक न्यूज़ आई है जिसके हिसाब से पता चलता है कि जो पीटी का रिजल्ट है वो Expected Date अगर हम देखें तो वो आपका जनवरी का फर्स्ट से सेकेंड वीक हो सकता है। तो हम मान लेते हैं कि 10 जनवरी के आसपास में आपका पीटी का रिजल्ट डिक्लेयर हो सकता है और आपकी जो ऑफिशियल आंसर की है वो भी एक से दो दिन के अंदर ही बीपीएससी की वेबसाइट पे पब्लिश कर दी जाएगी, तो आप वहां पे भी अपना आंसर मैच कर सकते हैं। आज इस वीडियो का जो मकसद है वो ये मकसद है कि जिन लोगों के भी हमने जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ डिस्कस किए हैं या बहुत सारे लोगों ने अपने अपने एक्सपेक्टेड कट ऑफ डिस्कस किए हुए हैं, बहुत सारे सोर्स से आपको पता लग रहा होगा, तो वहां पे आप अगर कहीं भी हैं उसके आसपास इवन तीन चार नंबर आगे पीछे भी हैं तो आप सब लोगों को अपने मेंस की तैयारी शुरू करनी चाहिए, क्योंकि अगर आप 10 जनवरी का इंतजार करते हैं, अपने पीटी के रिजल्ट का इंतजार करते हैं, तो आज अगर 11 दिसंबर है तो लगभग एक महीने का जो समय है वो आपका चला जाएगा। और मुझे लगता है कि पढ़ाई कभी भी किसी की भी बर्बाद नहीं जाती है, तो बिना एक सिंगल सेकंड को भी वेस्ट किए आपको अपनी तैयारी शुरू करनी चाहिए मेंस की। आ, जो लोग भी उस आ, आपके कट ऑफ के आसपास आ रहे हैं उन लोगों को डेफिनेटली शुरू कर देनी चाहिए। मेंस का जो आपका Expected Date हो सकता है, अगर आपका हम मान के चलते हैं कि जनवरी के फर्स्ट और सेकेंड वीक में प्रीलिम्स का रिजल्ट आता है, तो आप मान के चलिए कि विद इन टू मंथ्स आपके मेंस के एग्जाम्स कंडक्ट हो जाएंगे। तो मार्च 2021 का सेकेंड और थर्ड वीक में ये एग्जाम कराया जा सकता है, मेंस का एग्जाम कंडक्ट कराया जा सकता है। तो अगर आप अभी से अपनी तैयारी शुरू करते हैं दिसंबर से, तो आपके पास में अच्छे खासे ढाई महीने के करीब में समय है जहां पे आप अपनी मेंस की तैयारी बहुत अच्छी कर सकते हैं। और जो लोग पहले से पढ़ रहे हैं उनके लिए तो ये बहुत अच्छा समय है कि उसको बहुत अच्छे से यूटिलाइज किया जा सकता है। तो ये हमारा Expected Date हो सकता है मेंस का। अब हम बात करते हैं मेंस के सिलेबस की। तो देखिए यहाँ पे जो बिहार में है आपका मेंस का सिलेबस, यहाँ पे आपकी लैंग्वेज में दो पेपर होते हैं, हिंदी और इंग्लिश के, लेकिन इनके मार्क्स जो हैं वो फाइनल रिजल्ट को प्रिपेयर करने के लिए ऐड नहीं किया जाता है। ये सिर्फ क्वालिफाइंग पेपर होते हैं, लेकिन क्वालिफाइंग तो होते हैं, लेकिन आप इसको हल्के में मत लीजिएगा, क्योंकि ये दोनों जो कॉपीज हैं लैंग्वेज वाली, सबसे पहले इनको ही साइन किया जाता है और इसमें जो मिनिमम क्राइटेरिया है, जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है, अगर स्टूडेंट का उतना मार्क्स आता है तभी उसके आगे की कॉपीज को साइन किया जाता है, वरना वहीं से उसके बाद की कॉपी साइन नहीं की जाती है। तो ये बहुत एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि आप आगे के पेपर में कितना भी अच्छा आंसर क्यों ना लिखे हो, अगर आपके ये दोनों पेपर ही अच्छे नहीं जाएंगे तो आपके बाद की कॉपी देखी ही नहीं जाएगी। तो क्वालिफाइंग होने का मतलब ये नहीं है कि आप पूरी तरह से इस पेपर को अवॉइड कर सकते हैं।
तो इन दोनों पेपर पे भी आपको फोकस करना होगा। इसके बाद हम बात करते हैं जनरल स्टडीज की। यहाँ पे भी आपका हिस्ट्री, ज्योग्राफी, करंट अफेयर्स, इन सबसे रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं और ज्यादातर यहाँ पे वन लाइनर क्वेश्चंस होते हैं जहाँ पे आपको एक लाइन में आंसर लिखना होता है। बहुत कम क्वेश्चंस होते हैं जहाँ पे आपको दो से तीन लाइन का आंसर लिखना होगा, वो टू मार्क्स या फाइव मार्क्स के होंगे। ज्यादातर क्वेश्चंस वन मार्क्स के यहाँ पे आपको दिए जाएंगे करने के लिए। तो ये पेपर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इवन जनरल स्टडीज और जनरल साइंस, ये दोनों पेपर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं और यही डिसाइडिंग फैक्टर होते हैं आपके मेंस में सेलेक्ट होने की और मेंस में ज्यादा से ज्यादा नंबर स्कोर करने की। क्योंकि देखिए जो लॉ के स्टूडेंट्स हैं और जब वो प्री क्वालिफाई करके जा रहे हैं, अभी आपका पंद्रह हजार के बीच में प्रीलिम्स का एग्जाम हुआ है, लेकिन जब आप मेंस एग्जाम देंगे तो यहाँ पे सिर्फ बाईस सौ स्टूडेंट ही होंगे। तो ये देखिए जो लॉ के स्टूडेंट हैं जो प्री क्वालिफाई करके आ रहे हैं, ये लॉ के पेपर में आगे पीछे थोड़ा पांच दस नंबर ऊपर नीचे सब थोड़ा सा अच्छा परफॉर्म करेंगे। तो आपका जो डिसाइडिंग फैक्टर है मेंस में जगह बनाने के लिए और इवन फाइनल सिलेक्शन में जगह बनाने के लिए, वो आपके ये दो पेपर हैं। इन दोनों पेपर पे फोकस कर पाना थोड़ा मुश्किल है लॉ बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि लिए ये उनके लिए बहुत अलग हो जाता है, स्पेशली साइंस। तो इन दोनों पे आपको बहुत ज्यादा फोकस करना होगा। आ, इनके नोट्स बनाइए, इनको प्रिपेयर करिए और अभी से आप पढ़ना शुरू करिए। इसके बाद आपका यहाँ पे ये कंपल्सरी पेपर होता है लॉ ऑफ प्रोसीजर और एविडेंस का, जो सारे ही स्टूडेंट के लिए ये एक मैंडेटरी पेपर है। Hindi, English, general studies, general science और ये पेपर, ये यहाँ तक आपका मैंडेटरी होता है। उसके बाद लॉ में आपको ऑप्शन दिए जाते हैं, जब आपने फॉर्म फिल किए होंगे तो उसी समय वो मेंस के सब्जेक्ट्स भी आपसे फिल करवा लेते हैं। तो आपने जो भी वहां पे ऑप्शन चूज किए हैं पांच में से तीन, वो आपके यहाँ पे तीन पेपर रहते हैं। तो अगर हम इन पूरे को काउंट करते हैं तो आपका टोटल यहाँ पे आठ सब्जेक्ट है और इन आठ सब्जेक्ट का आप डिटेल में सिलेबस देखेंगे तो वो बहुत ज्यादा है। तो उस हिसाब से आपको ढाई महीने कम लग सकते हैं। तो इसीलिए मैं कह रही थी कि जिन लोग पहले से पढ़ रहे हैं उनके लिए तो बहुत अच्छा है, और जिन लोगों ने पहले से तैयारी कम रखी है उनको बिना सिंगल सेकंड भी वेस्ट किए बिना उनको अपनी तैयारी शुरू करनी चाहिए, अगर वो एक्सपेक्टेड कट ऑफ के आसपास भी हैं। अब हम बात करेंगे मेंस की स्ट्रेटेजी आपकी क्या होनी चाहिए। सबसे पहले आप जो भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं उसका सिलेबस देखिए, उस सिलेबस के हिसाब से अपनी पढ़ाई करिए। आपको उस सिलेबस के बाहर नहीं जाना है और उस सिलेबस में से कुछ छोड़ना भी नहीं है। आपको वो पूरा का पूरा कंप्लीट करना है सिलेबस, जो भी आपका वहां पे चैप्टर्स दिए गए हैं, डिफाइन किया गया है।
तो उनको आप पूरी तरह से कंप्लीट करिए। आपको यहाँ पे एक टाइम टेबल बनाना होगा, अपनी एक स्ट्रेटेजी बनानी होगी, क्योंकि आप जो है सिर्फ एक ही सब्जेक्ट नहीं पढ़ सकते हैं। यहाँ पे आपके पास पढ़ने के लिए जीके भी है, साइंस भी है, हिंदी भी है, इंग्लिश भी है और लॉ के भी सब्जेक्ट है। तो यहाँ पे आपको एक चार्ट बनाना होगा अपना, अपने टाइम को, अपने डे का आप जो टाइम है वो डिस्ट्रीब्यूट करना होगा कि आप एक दिन किस सब्जेक्ट पे कितना समय देंगे। और ये आपके ऊपर भी डिपेंड करता है कि आपका कौन सा स्ट्रेंथ एरिया है, किस सब्जेक्ट में आप अच्छा कर रहे हैं तो वहां पे आपको कम समय देना है, जो आपका वीक पॉइंट है वहां पे आपको ज्यादा समय देना है। ये आप सबके ऊपर डिपेंड करता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो मेंस में सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है अच्छा नंबर स्कोर करने के लिए, वो है आपका ये second point, answer writing practice. Mains answer writing के जो इंपॉर्टेंट टिप्स हैं वो मैंने एक वीडियो में दिए थे, जिन लोगों ने नहीं देखा है उनको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और हम यहाँ पे आपके साथ में कुछ मॉडल आंसर्स भी डिस्कस करेंगे आने वाले टाइम पे, स्पेशली बिहार के लिए, क्योंकि बिहार में जो है आपका 25 मार्क्स के क्वेश्चंस होते हैं जो हम ऑप्शनल लेते हैं स्पेशली उसमें, और नहीं तो उसके बाद में 10 या 7 नंबर के क्वेश्चंस होते हैं जो थोड़े से शॉर्ट नोट्स में लिखने होते हैं। लेकिन ज्यादातर क्वेश्चन यहाँ पे 25 मार्क्स के पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे आपको क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों मेंटेन करनी होगी, तो आपके पास में कंटेंट भी ज्यादा होना चाहिए। तो बिहार के स्पेशली आपको Mains Answer Writing प्रैक्टिस करनी होगी। आपको बार-बार लिख के देखना होगा कि आप कितना आंसर किस क्वेश्चन पे लिख पा रहे हैं। क्वेश्चंस के लिए आप प्रीवियस ईयर पेपर जरूर देखिए, बिहार का भी देखिए, इवन मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के भी जो मेंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं उनको जरूर सॉल्व करके जाइए इन इस सिलेबस को कंप्लीट करने के बाद। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपका इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है मेंस एग्जामिनेशन में। यहाँ पे आप पढ़ते टाइम में अपने नोट्स जरूर बना लीजिए, क्योंकि मेंस में आप बहुत सारी चीजें पढ़ेंगे, बहुत सारे बुक्स, बहुत सारे पेजेस जो हैं वो आपकी आंखों के सामने से गुजरेंगी, लेकिन लास्ट टाइम में आप जब रिवीजन करने बैठेंगे तो उन सारे बुक्स को फिर से लेकर के उन पेजेस को वापस से पलट करके देखना और रिवाइज करना एक टफ जॉब है। इसीलिए आप पढ़ते समय शॉर्ट में कहीं पे नोट्स अपने बनाते रहिए। एक ब्लूप्रिंट आपके पास में तैयार रहना चाहिए कि आप लास्ट टाइम में उन पॉइंट्स को देखें और आपको पूरा का पूरा जो कंटेंट है वो याद आ जाए। तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट होती है और आपके लास्ट टाइम मेंस के रिवीजन में ये अच्छा खासा काम आ जाता है। और आपकी पढ़ाई जब भी कंप्लीट हो जाती है, आपका मेंस का जब भी सिलेबस कंप्लीट हो जाता है, तो लास्ट का जो आपका वन मंथ होगा उसमें आपको दो से तीन बार अपने हर चैप्टर को रिवाइज करना है, ताकि यहाँ पे जो कंटेंट है वो आपके दिमाग में अच्छे से बैठा रहे। मेंस एग्जामिनेशन में कोई भी क्वेश्चन किसी भी साइड से कैसे भी पूछा गया है, उसमें क्रिटिसिज्म करने के लिए आया है, एनालिसिस करने के लिए आया है, आपको अपना ओपिनियन देने के लिए आया है, इन सब तरह से आपको प्रिपेयर रहना है कि मेंस में कैसे भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो आंसर राइटिंग प्रैक्टिस और रिवीजन, ये दो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज होते हैं मेंस के लिए। तो हम अपनी नेक्स्ट वीडियोस में अब आपके साथ में स्पेशल जो है वो मॉडल आंसर्स भी डिस्कस करेंगे और लॉ के भी सब्जेक्ट यहाँ पे आपके साथ में डिस्कस किए जाएंगे। लेकिन ये जो वीडियो है उसका एक ही मकसद है कि आप लोग अपना समय बर्बाद ना करें, प्रीलिम्स के रिजल्ट का वेट ना करें। जो लोग एक्सपेक्टेड कट ऑफ के आसपास हैं वो जरूर अपने मेंस की तैयारी शुरू कर दें। Thank you.